बच्चों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि sangya के तीन भेद होते हैं, jativachak sangya, vyaktivachak sangya और bhavvachak sangya। इससे पहले हम लोग jativachak sangya और vyaktivachak sangya के बारे में पढ़ चुके हैं। आज की कक्षा में हम लोग bhavvachak sangya के बारे में जानेंगे और समझेंगे कि bhavvachak sangya किसे कहते हैं, bhavvachak sangya की परिभाषा क्या है। जिस sangya शब्द से व्यक्ति या वस्तु के भाव, गुण, दोष, धर्म, दशा अथवा स्वभाव आदि का बोध होता है उसे bhavvachak sangya कहते हैं। तो जैसा कि भाव शब्द से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि यह हमारे अंदर का एहसास होता है, भावना होती है, इसका कोई शक्ल नहीं होता है। bhavvachak sangya का हम चित्र नहीं बना सकते हैं, इसको देखा या छुआ नहीं जा सकता है, क्योंकि यह एहसास है, भावना है, इनका कोई रूप या आकार नहीं होता है। जैसे बचपन, अब बचपन का कोई चित्र तो बन नहीं सकता, बच्चा का चित्र हम बना सकते हैं, हम छोटा बच्चा बनाकर दिखा सकते हैं, लेकिन बचपन का कोई चित्र हम नहीं बना सकते हैं। तो बच्चा से कौन सा भाव निकला? बच्चा से बचपन शब्द का भाव आया। इसी तरीके से सुंदरता शब्द कहाँ से आया? तो सुंदर से सुंदरता का भाव आया। ऐसे ही मित्र शब्द से मित्रता का भाव आया, बूढ़ा से बुढ़ापा का भाव आया, अच्छा शब्द से अच्छाई का भाव आया, खुश से खुशी का भाव आया। तो चलिए अब आप लोगों को मैं भाववाचक संज्ञाओं के निर्माण के बारे में बताती हूँ कि यह कैसे बनाई जाती है। भाववाचक संज्ञाओं का निर्माण jativachak sangya, विशेषण, क्रिया और सर्वनाम में प्रत्यय लगाकर होता है। जैसे बूढ़ा शब्द से बुढ़ापा, बुढ़ापा bhavvachak sangya है। मित्र शब्द से मित्रता, भला से भलाई, बुरा शब्द से बुराई, गर्म से गर्मी, सजाना से सजावट का भाव उत्पन्न होता है, अपना से अपनापन का, दूर से दूरी का भाव उत्पन्न होता है। तो बच्चों, आज की कक्षा में हमने सीखा कि जिस sangya शब्द से व्यक्ति या वस्तु के भाव, गुण, दोष, धर्म, दशा अथवा स्वभाव का पता चले उसे bhavvachak sangya कहते हैं। तो बच्चों, आज की कक्षा में इतना ही, फिर अगली कक्षा में मिलते हैं।